Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान के MBBS BDS admission के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा कि आपको ये फॉर्म कैसे अप्लाई करना है ताकि किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो। मैं इसका शेड्यूल भी बताऊंगा। और इस बार इसमें सबसे बड़ा चेंज है वो ये है कि पहले जो सिक्योरिटी मनी ली जाती थी private medical colleges के लिए वो वन लाख रुपीज ली जाती थी, इस बार से ये टू लाख रुपीज कर दी गई है। यानी कि डेंटल के लिए वन लाख रुपीज है, पहले डेंटल के लिए नहीं होती थी, अभी medical के लिए टू लाख कर दी है और डेंटल के लिए one lakh rupees security money deposit करना होगा जो private कॉलेज में admission लेना चाह रहे हैं। तो वो भी मैं कंडीशन आपको बताऊंगा कि किसकी कितनी fees पे करनी है इसमें। अभी हम बात कर लेते हैं कि आपको ये application form किस वेबसाइट पर अप्लाई करना है। तो राजस्थान की जो वेबसाइट है वो Raj UG NEET two zero two three dot com. Website एक बार फिर से बता देता हूं, W W W dot Raj U G NEET दो हजार तेईस डॉट कॉम। इस पर आपको अप्लाई करना है, यानी कि ये फॉर्म इस पर, इस वेबसाइट पर अप्लाई करना है। अब इसमें दो पार्ट में ये application form फिल होता है, पार्ट वन एप्लीकेशन पार्ट टू। ये होम में ऊपर भी दिए गए हैं और नीचे भी इसमें लिंक है। तो पहले आपको पार्ट वन फिल करना है, उसके बाद में पार्ट टू फिल करना है। तो सबसे पहले इसका हम एक बार शेड्यूल देख लेते हैं। तो ये आज से registration स्टार्ट हो गए हैं और registration करने की जो लास्ट डेट है वो 26, लास्ट डेट 26 जुलाई शाम 4 बजे तक है और पेमेंट इसके लिए आप ग्यारह बज के पचपन मिनट तक कर सकते हैं रात को application form का। अब इसमें जो Seat Matrix आ जाएगी वो 22 जुलाई को आ जाएगी और इसमें प्रोविजनल मेरिट लिस्ट यानी कि वेरिफिकेशन के लिए होगी वो पीडब्ल्यूडी, डिफेंस, पैरामिलिट्री और एनआरआई के लिए 27 जुलाई को डिस्प्ले हो जाएगी। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा इन कैंडिडेट्स का, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, जो डिफेंस से हैं यानी आर्मी पर्सनल हैं या फिर पैरामिलिट्री बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी जो भी हैं, एनआरआई कैंडिडेट्स, इनका आरयूएचएस डेंटल जो पानीपत में है वहां पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा वो 29 जुलाई 23 सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। फिर इनकी जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी, OBC, MBC, state combined merit list, ये 29 जुलाई 23 को पब्लिश हो जाएगी। और जो ये वेरीफाइड लिस्ट है इन कैंडिडेट्स की, पीडब्ल्यूडी की, डिफेंस की, पैरामिलिट्री की, एनआरआई की, ये 30 जुलाई 23 को पब्लिश कर दी जाएगी। तो ये तो हो गया आपका पहला स्टेप, यानी कि आपको यहां तक registration करना है। अभी आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी है, वो सिक्योरिटी डिपॉजिट 28 से लेके 31 जुलाई 23 तक कर सकते हैं। इसकी जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए टेन थाउजेंड रुपीज है government के लिए, और बाकी S C, S T, OBC, MBC candidate के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज है। इसमें गीतांजलि की government की टेन seat भी इसमें इंक्लूड है। अब जो private के लिए है, medical college के लिए टू लाख है, डेंटल के लिए वन लाख है। ये सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी होगी, ये 28 जुलाई से लेके 31 जुलाई तक करनी होगी और उसी समय में आपको चॉइस फिल भी करना है इसी के दौरान। अभी ऑनलाइन application form प्रिंट ले सकते हैं जो आपने फिल किया है वो फर्स्ट अगस्त 23 को, और इसमें जो अलॉटमेंट होगा वो फोर अगस्त 23 को हो जाएगा। और इसमें जो रिपोर्टिंग करनी है, अलॉटमेंट लेटर प्रिंट लेना है, रिपोर्टिंग करनी है, वो फाइव से एट अगस्त 23 को करनी है। ये जयपुर एसएमएस में होती है रिपोर्टिंग, तो जयपुर medical college एसएमएस में एकेडमिक ब्लॉक में रिपोर्टिंग कर सकते हैं। second राउंड का seat अलॉटमेंट बाद में दिया जाएगा और इसमें फर्स्ट सितंबर 2023 से इस बार का सेशन स्टार्ट हो रहा है। ये एनएमसी ने डेट दे दी है, पहले भी हमने आपको बता दी थी। अब जो ये registration की fees है वो दो हज़ार रुपये registration की fees है जो अभी लगेगी, सिक्योरिटी मनी से पहले लगेगी, वो दो हज़ार रुपये लगेगी जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए दो हज़ार रुपये fees लगेगी। और जो S C, S T, S T, S T A हैं उनके लिए बारह सौ रुपये fees लगेगी। लेकिन अगर किसी भी कैटेगरी में अगर ढाई लाख से जिनकी इनकम कम है, जैसे कि मान लो वो किसी भी कैटेगरी में हो सकते हैं, जनरल में हो सकते हैं, ईडब्ल्यूएस में हो सकते हैं, ओबीसी में हो सकते हैं, तो उनकी अगर ढाई लाख से कम है तो उनकी fees बारह सौ रुपये लगेगी। तो इसमें दो प्रकार की, एक registration fees लगती है और एक सिक्योरिटी मनी लगती है। तो अभी आपको registration fees डिपॉजिट करनी है, registration fees जो डिपॉजिट करनी है वो लास्ट डेट है उसकी 26 जुलाई और 28 के बाद में आपको सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी है। तो ये तो था पूरा प्रोग्राम इसका। अब हम आपको बताएं कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे application form फिल करना है। जैसे ही एप्लीकेशन पार्ट वन पर क्लिक करेंगे, यहाँ I agree का ऑप्शन आएगा, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर NEET roll number, date of birth, NEET के मार्क्स और कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद में वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। मैं आपको बता दूं कि यहाँ 21 दिखाई दे रहा होगा आपको, NEET 21। ये मैं आपको प्रीवियस स्क्रीनशॉट से दिखा रहा हूं क्योंकि अभी वेबसाइट पर प्रॉपर चल नहीं रही है ये वेबसाइट, इसलिए मैं आपको पहले का स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। प्रोसीजर सेम है ये। तो यहाँ आपको NEET roll number, date of birth, NEET के मार्क्स, कैटेगरी डालने के बाद में वैलिडेट पर क्लिक करना है। आप जब कैटेगरी सेलेक्ट करोगे तो उसके अंदर ऑप्शन आएंगे general, S C, S T, S T A, इसके बाद में OBC CL, OBC NCL, MBC CL और एमबीसी एनसीएल। तो इसमें अगर आप ईडब्ल्यूएस से हैं तो फिलहाल यहाँ ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन ये आगे आएगा, यहाँ पर आपको जनरल ही फिल करना है।
इसके बाद में जो ये प्रीव्यू देख लें आप एक बार, इसमें नीट का आपने जो रोल नंबर डाला है वो आ जाएगा, नेम आपने डाला है वो आ जाएगा, फादर नेम मदर नेम ये ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पर। इसके बाद में कैटेगरी यहाँ आपने जनरल अगर डाली है तो जनरल आ जाएगी। उसके बाद में ईडब्ल्यूएस अगर आपका है तो सेलेक्ट येस और नो में कर दें। पीडब्ल्यूडी अगर हैं तो येस और नो में करें। अगर आप डब्ल्यूडीपी या डब्ल्यूपीपी से हैं तो उसमें सेलेक्ट कर दें। और इसके बाद में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के परसेंटेज, तीन सब्जेक्ट के ही परसेंटेज यहाँ आपको फिल करने हैं। चेक बॉक्स पर क्लिक करना है, ईमेल आईडी देना है, मोबाइल नंबर देना है, डोमिसाइल स्टेट आपको यहाँ सेलेक्ट करना है और अगर आपकी इनकम ढाई लाख से कम है तो यस करना है, अदरवाइज नो कर दें। जो डोमिसाइल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें 11 डोमिसाइल एलिजिबिलिटी यहाँ रखी गई है। अगर आपका 10 साल से आप राजस्थान में रह रहे हैं और 5 इयर्स आपने राजस्थान में यहाँ स्टडी की है तो ऑप्शन फर्स्ट पर क्लिक करेंगे। अगर आपकी स्टडी बाहर हुई है और राजस्थान के रहने वाले हैं तो ऑप्शन टू पर क्लिक करें और देख लें इसमें आप किस ऑप्शन के लिए एलिजिबल हैं। इसमें जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो second राउंड से अप्लाई कर सकते हैं। राजस्थान स्टेट के लिए अप्लाई तो फर्स्ट में भी कर सकते हैं, लेकिन वो एलिजिबल second राउंड से होंगे, वो 11 कैटेगरी फिल करेंगे। यहाँ पर अदर स्टेट कैंडिडेट प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में आपकी समरी आ जाएगी पार्ट वन की। इसमें एक बार इसको अच्छी तरह से चेक कर लें, अगर कोई करेक्शन है तो एडिट पर क्लिक कर दें, अदरवाइज सबमिट पर क्लिक कर दें। प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। अभी जो आपको यहाँ पर पेमेंट होगा वो जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए 2000 का होगा और बारह सौ रुपये का होगा S C S T S T A candidates के लिए। और इसमें अगर किसी भी कैंडिडेट की फैमिली इनकम ढाई लाख से कम है तो बारह सौ रुपये उसका भी यहाँ पर पेमेंट होगा। तो इसमें जो पेमेंट ऑप्शन है वो सेम बाकी अदर होते हैं, जैसे डेबिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि यूपीआई पेमेंट भी है, इससे भी आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम, ये सारा सारा इसमें आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद में जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आपका ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, आपको registration आईडी मिल जाएगा और पासवर्ड मिल जाएगा। इसके बाद click here part one application detail पर आपने यहाँ क्लिक here पर क्लिक करना है। तो ये पार्ट वन की डिटेल हो गई। अभी आपको पार्ट टू की डिटेल फिल करना है। तो जैसे ही आप पार्ट टू पर क्लिक करेंगे वहां पर आपने जो ये registration नंबर आरएम के आपके आए हैं और पासवर्ड आए हैं, ये पासवर्ड फिल करने के बाद में आपके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको ये जो पार्ट टू है ये इन स्टेप्स में फिल करना पड़ेगा। यानी पहले आपको बेसिक डिटेल फिल करनी है, फिर एजुकेशन डिटेल फिल करनी है, फिर एनआरआई seat ऑप्शन फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, डिक्लेरेशन करना है, प्रीव्यू करना है और फाइनल सबमिट करना है यहाँ पर। तो बेसिक डिटेल में आपके यहाँ पर मिस्टर मिस वगैरह लिखना है यहाँ पर। इसके बाद में नेम में आपका नाम लिख दें, date of birth, state birth, इसके बाद में gender, father name, mother name और प्रेजेंट एड्रेस। ये सारा फिल करने के बाद में आप परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है, मैं तो इस चेक बॉक्स पर टिक कर दें। इसके बाद में आपको जो करना है आगे, वो आपके अल्टरनेटिव फ़ोन नंबर डालना है, यहाँ पर ईमेल आईडी यहाँ पर आपको ऑप्शन देना है और इसके बाद में आगे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर नेक्स्ट में एजुकेशनल डिटेल फिल करनी है। यहाँ सेकेंडरी की आपने नेम ऑफ बोर्ड करना है, यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग और टोटल परसेंटेज लिखनी है। ऐसे ही टेन प्लस टू की लिखनी है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के अलग अलग मार्क्स आपको यहाँ पर लिखने हैं और इसके बाद में ये सारी डिटेल फिल करने के बाद में आपको स्कूल का नेम और एड्रेस फिल करना है और यहाँ पर सेलेक्ट आपको course करना है। आप mbbs के लिए कर रहे हैं ओनली तो mbbs कर दें, bds के लिए कर रहे हैं तो bds कर दें, दोनों के लिए कर रहे हैं तो बहुत कर दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। सेव एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एनआरआई seat के लिए ऑप्शन देना होगा, यानी कि आप एनआरआई के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यस करना है, अदरवाइज नो कर दें यहाँ पर। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। जनरली दो डॉक्यूमेंट्स सभी के लिए अपलोड होते हैं जनरल कैटेगरी के लिए, फोटोग्राफ और सिग्नेचर। इसके अलावा अगर आपकी ढाई लाख से इनकम कम है तो इनकम सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। जो कैंडिडेट कैटेगरी के हैं जैसे ओबीसी वगैरह, एससी एसटी, उनको यहाँ पर उनका सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। और जो कैंडिडेट डब्ल्यूडीपी या डब्ल्यूपीपी से हैं तो उनका यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये डिक्लेरेशन आएगा, I accept पर क्लिक करना है। आपका पूरा प्रीव्यू आ जाएगा जो आपने application form फिल किया है, उसको आप एक बार चेक कर लें, कोई किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। अगर इसमें एडिट करना है तो बैक के ऑप्शन पर कर लें, अदरवाइज फाइनल सबमिट कर दें। तो जैसे ही आप फाइनल सबमिट करेंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, लिखा हुआ कि आपका application form सबमिट हो चुका है। तो इस प्रकार से आपका ये application form कंप्लीट हो जाएगा। 28 के बाद में आपको सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके चॉइस फिल करनी है। तो जैसे ही आप चॉइस फिल कर देंगे उसके बाद 4 अगस्त को अलॉटमेंट आ जाएगा और इसके बाद में आप कॉलेज में ज्वाइनिंग कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी कि आपको कैसे ये अप्लाई करना है ये फॉर्म, उसके बारे में मैंने पूरी जानकारी दे दी है स्टेप बाय स्टेप। हालांकि ये स्क्रीनशॉट पुराना है, 21 का है, लेकिन प्रोसीजर सेम ही है, 23 में यही प्रोसीजर फॉलो हो रहा है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।